Hello friends, welcome back. कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे। मैं अभय आज आपके लिए लेकर आया हूँ ITDC. आज हम ITDC टॉपिक को समझेंगे। ITDC क्या है, इसके क्या रोल्स हैं, इसके क्या वर्क हैं और इसका गठन क्यों किया गया था, किस तरीके से ITDC इंडिया में सबसे बड़ी Tourism Organization है जो कि टूरिज्म इंडस्ट्री को रेगुलेट करती है, समय समय पर टूरिज्म गाइडलाइंस पब्लिश करती है और भी बहुत सारे काम हैं ITDC के। आज हम इस Video में पूरे डिटेल में समझेंगे, तो प्लीज़ इस Video को लास्ट तक देखिए। यदि आपको पॉइंट मिस करते हैं तो शायद आपको ये टॉपिक समझ में ना आए। तो बिना समय को बर्बाद करते हुए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं और समझते हैं ITDC है क्या। ITDC was formed in 1966। ITDC का जो गठन हुआ था वो हुआ था 1966 में। इसका जो फुल फॉर्म है वो है इंडिया टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। बहुत सारे स्टूडेंट्स एग्जाम में क्या करके आते हैं, इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिख के आते हैं, जबकि वो सरासर गलत है। इसका जो फुल फॉर्म है वो है इंडिया टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, आपको यही लिखना है। From merged three companies which was setup in 1964। 1964 में सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने थ्री ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया, जो हैं India tourism and hotel corporation, Indian tourism corporation limited और India tourism and transport corporation. ये तीन ऑर्गेनाइजेशन ऐसी थी जो 1964 में इस्टेब्लिश की गई थी। फिर नाइनटीन सिक्सटी फोर में इस्टेब्लिश की गई, फिर 1966 में इन तीनों ऑर्गेनाइजेशन को मिलाकर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई जिसका नाम था ITDC। करंट में जो इनके डायरेक्टर हैं वो हैं जी कमला वर्धमान राव। करंट में जो डायरेक्टर हैं वो है जी कमला वर्धमान राव। आगे बढ़ते हैं। ITDC is a higher level of organisation in India that works to develop tourist area and publish guidelines and rules for tourism industry. Basically ITDC का वर्क है कि टूरिज्म इंडस्ट्री को प्रमोट करना, उसकी मार्केटिंग करना, समय समय पर नए नए गाइडलाइंस पब्लिश करना जिससे कि टूरिज्म इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा ग्रो किया जा सके, अवेयरनेस लाना लोगों के बीच में, किस तरीके से हम टूरिज्म को सस्टेनेबल टूरिज्म बना सकते हैं और किस तरीके से हम नए नए टूरिज्म प्रोडक्ट को डेवलप कर सकते हैं। बेसिकली इनका मोटिव ही यही है कि किसी न किसी तरीके से हमें टूरिज्म इंडस्ट्री को ग्रो करना है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा टूरिज्म इंडस्ट्री को मार्केटिंग करनी है और लोगों में अवेयरनेस लानी है। The main objective of this corporation are, इस ऑर्गेनाइजेशन के मेन ऑब्जेक्टिव क्या हैं अब हम वो पढ़ते हैं। पहला जो पॉइंट है वो है to construct, take over and manage existing hotels and market hotels, beach resort, travellers lodge and restaurant. जितने भी सारे रेस्टोरेंट्स हैं, होटल्स हैं, मोटल्स हैं, बीच रिजॉर्ट हैं, ट्रैवलर्स हैं, उन सभी को रेगुलेट करना, उनको फंडिंग प्रोवाइड करना, साथ ही साथ उन्हें नया बिजनेस स्टार्टअप के लिए उन्हें कंसल्टेंसी प्रोवाइड करना भी एक ITDC का काम है। सेकंड जो पॉइंट है उसमें मैंने लिखा हुआ है to promote transport, entertainment, shopping and conventional service. Transport से रिलेटेड जो भी सर्विसेज हैं उनको प्रोवाइड करना, उनको इफिशियंट बनाना, एंटरटेनमेंट, शॉपिंग, कन्वेंशनल सर्विस, मतलब जितनी भी सारी सुविधाएं जो एक टूरिस्ट को चाहिए होती हैं उन सभी को डेवलप करना, उनकी मार्केटिंग करना। जो भी एम्प्लॉयज़ या एंटरप्रेन्योर हैं जो नया टूरिज्म एजेंसी या ट्रेवल एजेंसी स्टार्टअप करना चाहते हैं उनको कंसल्टेंसी प्रोवाइड करना, उनको मार्केटिंग के लिए स्ट्रेटजीज बनाना, उनको फुल ट्रेनिंग प्रोवाइड करना एक ITDC का काम होता है।
तीसरा जो पॉइंट है वो है to produce distribute tourist publicity material. Tourist publicity material का मतलब यहाँ से है कि जो भी पुराना हमारा डेटा है, जो भी स्टेटिस्टिक्स हैं कि कितना टूरिज्म हमारे पास आया है, कितना टूरिज्म इनबाउंड हुआ, कितना टूरिज्म आउटबाउंड हुआ, इन सभी के डेटा को एनालाइज करना, उसके रिजल्ट्स को निकालना और इनके रिजल्ट्स को फाइंड आउट करने के बाद आगे की फ्यूचर स्ट्रेटजीज बनाना और उन्हें हर ऑर्गेनाइजेशन तक पहुंचाना, जिससे कि हर ऑर्गेनाइजेशन उनके तरीके से काम कर सके, जो उनकी गाइडलाइंस है, जो उनके रूल्स हैं ITDC के, उनके अकॉर्डिंग अपने बिजनेस को बूस्ट कर सके और ज़्यादा ग्रो कर सकें। To render consultancy cum managerial service in India and abroad. Consultancy service provide करना बेसिकली जो भी travel agency, tour operator companies होती हैं या बड़े बड़े ट्रैवल एजेंट होते हैं, उनको कंसल्टेंसी प्रोवाइड करते हैं। साथ ही साथ ये इंडिया में नहीं बल्कि अब्रॉड में भी ये अपनी सर्विस को प्रोवाइड करते हैं। To carry on the business as full fledged money changer, restricted money changers. Basically F F M C का मतलब होता है फुल फ्लेज्ड मनी चेंजर्स। जो भी फॉरेन एक्सचेंज होता है, जैसे कि आपका मनी से रिलेटेड, मॉनेटरी टर्म से रिलेटेड जो भी एक्सचेंज होते हैं, जैसे कोई डॉलर है तो डॉलर को आपको एक्सचेंज करना है रुपया में या रुपया को डॉलर में करना है, तो ये सारे काम एक ITDC इनको स्मूथ तरीके से काम करती है और इनको फंक्शनिंग करवाती है। लास्ट पॉइंट है वो है to provide innovating, dependable and value for money solution to the needs of tourism development. जहाँ पर भी कोई भी दिक्कत आती है टूरिज्म इंडस्ट्री में या किसी एंटरप्रेन्योर के लिए, तो ITDC एक ऐसी संस्था है जो बेसिकली उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व आउट करने के लिए उन्हें कंसल्टेंसी प्रोवाइड करती है, उन्हें मटेरियल्स प्रोवाइड करती हैं, उन्हें फाइनेंशियल फंडिंग भी प्रोवाइड करते हैं ये, और साथ ही साथ उनकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए मार्केटिंग स्ट्रेटजीज़ को भी ये बताते हैं। To the needs of the tourism development and engineering industry including provide consultancy and project implementation. किस तरीके से आपको प्रोजेक्ट का इम्प्लीमेंटेशन करना है, किस तरीके से आप टूरिज्म को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट कर सकते हैं, और अभी तक लास्ट टू थ्री ईयर्स में जितना भी डेटा है, मतलब जो भी टूरिज्म आया हुआ है, जितना भी इनबाउंड आउटबाउंड टूरिज्म हुआ है, उनके डेटा को कलेक्ट करना, एनालाइज करना, फ्यूचर स्ट्रेटजीज बनाना, ये सारे काम ITDC के होते हैं। तो यदि आपके एग्जाम में ITDC का क्वेश्चन आता है तो आई होप कि आप लिख सकते हैं। इसके बारे में आपको पहले तो डायरेक्टर का नाम लिखना पड़ेगा, आप कौन से डायरेक्टर करंट में हैं, क्योंकि इसके डायरेक्टर चेंज होते रहते हैं। करंट में अभी जी कमला वर्धमान राव है, पहले आप ये लिखेंगे। इसके बाद इसकी फुल हिस्ट्री लिखेंगे, इसका गठन क्यों किया गया था, इसका नाम क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है। इसके साथ साथ आप इसके बारे में बताएंगे कि इसका मेन मोटिव क्या है, इसकी मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। और आशा करता हूँ कि आपको ये कंटेंट पसंद आया होगा, और यदि पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक कीप ग्रोइंग, कीप लर्निंग, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए। धन्यवाद।